Hello friends, welcome back. Friends, आज का हमारा सेशन रहेगा जिसमें हम gk of Jammu and Kashmir discuss कर रहे हैं। इससे साथ आपसे एक इंपॉर्टेंट बात कर दूं, जो जीडी यानी कि आर्मी जीडी की जिनकी अभी रैली हुई है, उनकी जो प्रेपरेशन वो फर्स्ट से स्टार्ट हो जाएगी। आप अपने फ्रेंडों में भी शेयर कर सकते हो। उसके बाद नेक्स्ट जो आपका एमटीएस रहेगा, एसएससी जीडी रहेगा, ठीक है, उसकी भी प्रेपरेशन आपकी कॉन्टीन्यूसली बेसिस पे कराई जाएगी। चलिए जो हमारा आज का सेशन है उसे अब हम स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन आपका friends, which river has the highest power potential in Jammu and Kashmir. इनमें से कौन सा रिवर है जिसकी जो हाईएस्ट पावर पोटेंशियल है जम्मू एंड कश्मीर में? Chenab river, Jhelum river, Indus river या रावी रिवर। क्वेश्चन नंबर जो आपका फर्स्ट दिया हुआ है इसका आपका सही आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि चनाब रिवर इसका सही और करेक्ट आंसर रहेगा। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर रहेगा। The major power project of Jammu and Kashmir are, Jammu and Kashmir का जो मेजर पावर प्रोजेक्ट है वो कौन कौन से हैं? बगलीहार, सलाल, उड़ी या ऑल ऑफ दिस। इसका रहेगा ऑप्शन नंबर बी, जो सलाल है वो मेजर पावर प्रोजेक्ट है जम्मू एंड कश्मीर का। चलिए नेक्स्ट पार्ट की तरफ, जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है इसका, Baglihar power project is located on. जो बगलीहार पावर प्रोजेक्ट है वो कहाँ पे लोकेटेड है? रामबन, कठुआ, श्रीनगर या उधमपुर। इन चार ऑप्शनों में से आपका जो सही और करेक्ट आंसर रहेगा इसका ऑप्शन नंबर ए, यानी कि रामबन में जो बगलीहार पावर प्रोजेक्ट है या बगलीहार डैम है वो सिचुएटेड है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन जो दिया हुआ है, Salal hydro electric power project is situated on which river. जो सलाल प्रोजेक्ट है वो कहाँ पे सिचुएटेड है, कौन से रिवर पे सिचुएटेड है? चनाब, रावी, इंदस या झेलम। फोर्थ क्वेश्चन का आपका सही और करेक्ट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि जो सलाल हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट है वो चनाब रिवर में लोकेटेड है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। The Uri hydro electric power project is situated on the which river. जो उड़ी हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्रोजेक्ट है वो कहाँ पे सिचुएटेड है? झेलम, चनाब, इंदस या चंद्रा। इन चार ऑप्शनों में से आपका जो सही रहेगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि झेलम जो रिवर है वहाँ पे जो उड़ी हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्रोजेक्ट है वो सिचुएटेड है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Ikwal hydro electric project is located in which district of Jammu and Kashmir. जो इकवाल हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट है वो जम्मू एंड कश्मीर की कौन सी डिस्ट्रिक्ट में लोकेटेड है? कारगिल, डोडा, रियासी या उधमपुर। इसका आपका सही आंसर रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो इसका रहेगा, the new Jammu and Kashmir hydro electric project development policy come in the year. जो new Jammu and Kashmir hydro electric project है, प्रोजेक्ट डेवलपमेंट पॉलिसी थी वो किस ईयर में एस्टेब्लिश हुई थी? 2000, 2005, 2010 या 2017। इसका आपने सही आंसर बताना है। इसका जो आपका सेवन्थ क्वेश्चन का सही आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि 2017 में जो new Jammu and Kashmir hydro electric project policy थी।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Which of the following are the renewable source of the energy. इनमें से कौन सा सोर्स है जो रीन्यूएबल सोर्स है एनर्जी का? रीन्यूएबल सोर्स बताना है आपने एनर्जी का। Solar energy, wind energy, biogas या ऑल ऑफ दिस। इसका जो सही और करेक्ट आंसर रहेगा आपका ऑप्शन नंबर डी, यानी कि ऑल ऑफ दिस, जो सारी रीन्यूएबल सोर्सेस ऑफ एनर्जीज है। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर रहेगा। आप भी साथ साथ में लगाते रहें और जो पहले की भी अपलोडेड वीडियोस है आप उन्हें भी देख सकते हो। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। जो नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, which of the following district has the Akshaya Urja shops in Jammu and Kashmir. Option दिए हुए जम्मू, किश्तवाड़, श्रीनगर या ऑल ऑफ दिस। इसका जो सही आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि ऑल ऑफ दिस इसका सही आंसर रहेगा। The solar power policy of Jammu and Kashmir came in which year. जो इसकी पॉलिसी है वो किस ईयर में आई थी, ठीक है। The solar power policy of Jammu and Kashmir came in which year? 1905, 1947, 1990, 2013, ठीक है। इसका आपने टेंथ क्वेश्चन का जो सही आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि 2013 इस क्वेश्चन का सही और करेक्ट आंसर रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Which region of Jammu and Kashmir has more number of biogas plant. इनमें से कौन से रीजन में जम्मू एंड कश्मीर के जो मोर बायोगैस प्लांट है? जम्मू कश्मीर, नन ऑफ अबव या लद्दाख, ठीक है। लद्दाख तो अब आउट हो गया, इसका अलग यूटी हो गया। इसका जो आपका सही आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि जम्मू इसका सही आंसर रहेगा। जम्मू रीजन में जो सबसे ज़्यादा बायोगैस प्लांट है वो है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Which district of Jammu and Kashmir has a potential of generate wind energy, ठीक है। इधर आपका रहेगा ले, कुपवाड़ा, बारामूला या ऑल ऑफ दिस। इसका सही और करेक्ट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि ऑल ऑफ दिस इसका सही आंसर रहेगा। In which year the Jammu and Kashmir state power development corporation was setup. किस ईयर में जम्मू एंड कश्मीर जो स्टेट पावर कॉरपोरेशन था वो सेटअप हुआ था? 2008, 1995, 2016 या 1998। इसका आपका सही आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बी, 1995 में जो स्टेट पावर प्रोजेक्ट है वो एस्टेब्लिश हुआ था, वो उसकी डेवलपमेंट हुई थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Which scheme was started in 2012 with an aim to provide free electricity connection to the poor people in Jammu and Kashmir? कौन सी जो स्कीम 2012 में चलाई गई थी जिसके ज़रिए जो फ्री इलेक्ट्रिसिटी थी सबको फ्री इलेक्ट्रिसिटी के कनेक्शन प्रोवाइड करने थे जम्मू एंड कश्मीर में? उज्जल उजाला स्कीम, बिजली स्कीम, विद्युत किरण या सौभाग्य स्कीम। इसका आपका जो सही आंसर रहेगा option number D, Saubhagya scheme इसका सही आंसर रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। The first thermal power project of the state of Jammu and Kashmir will take कोल। इनमें से कौन सा जो पावर प्रोजेक्ट है जो कोल के जरिए चल take coal from which state of India इसका रहता है, कौन सी स्टेट से जो फर्स्ट थर्मल पावर प्रोजेक्ट है जम्मू एंड कश्मीर स्टेट का वो किसके ज़रिए जो कोल लेके बनाते हैं, वो है आपका उड़ीसा इसका रहता है। आप इधर से आंसर भी इसके चेक कर सकते हो। अगर इसके रिगार्डिंग कोई डाउट हो, कोई सजेशन हो, कमेंट बॉक्स में जरूर पूछिए। इस वीडियो में बस इतना ही।